किसान साथियों, आपने देखा होगा बहुत सारे किसान साथी हमारे जो शैम्पू का इस्तेमाल कर रहे हैं फसल में। तो शैम्पू के फसल में स्प्रे करने के क्या फ़ायदे हैं, क्यों हमारे किसान साथी इसको कर रहे हैं, ये पूरी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में देंगे और इसके कारागार रिजल्ट्स क्या हैं वो भी हम आपको बताएंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो घंटी का निशान है इसको ज़रूर दबा लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का आपको पता चल सके। किसान साथियों, अब हम बात करते हैं कि शैम्पू का स्प्रे किया क्यों जाता है। शैम्पू का स्प्रे बेसिकली आपकी फसल के अंदर जब आपको चेपा, मिलीबग या फिर कोई भी पत्ते के ऊपर दिखने वाला जो चिपचिपा पदार्थ वाला कोई भी बीमारी होती है, या फिर अंडे आपको लार्वा दिखाई देता बहुत सारे कीटों का आपके पत्तों के ऊपर, या फिर आपके पत्तों के ऊपर बहुत सारी कुछ ब्लैकनेस टाइप का कुछ जम गया है जिससे पौधे की ग्रोथ स्लो हो गई है, वहां पे आपको शैम्पू का स्प्रे करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि कौन सा शैम्पू इस्तेमाल करना चाहिए और कितनी क्वांटिटी के अंदर इस्तेमाल करना चाहिए। तो आप कोई भी शैम्पू जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ आपको एक चीज़ का ध्यान रखना, जब आप टैंक का स्प्रे करें तो एक टैंक के अंदर 15 एम एल शैम्पू मिलाना है। अगर आपका छोटा पाउच 5 एम एल का है तो 3 पाउच डालने हैं, अगर आपका पाउच 10 एम एल का है तो 1.5 पाउच डालना है, मतलब 15 एम एल प्रति टैंक आपको डालना है। उसके बाद आपको अपनी फसल के ऊपर इसको स्प्रे करना है। अब हम बात करते हैं कि हम शैम्पू का जो है वो किस फसल के अंदर छिड़काव कर सकते हैं। तो शैम्पू का इस्तेमाल आप किसी भी फसल के अंदर जिसके अंदर आपको मिलीबग, चेपा जैसी बीमारियां दिखाई देती हैं, जो हमने आपको बताया है, वैसी बीमारियों के लक्षण अगर आपको आपकी फसल के अंदर दिखाई देते हैं तो आप इसका डायरेक्टली उसके अंदर स्प्रे कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि shampoo spray करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो सबसे पहला, ये सस्ता है और इसका कोई भी किसी भी फसल के अंदर नुकसान नहीं है। दूसरा, आप इसको जैविक या फिर केमिकल कोई भी खेती करते हैं उसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा फायदा, जब हम इसको स्प्रे करते हैं तो आपके पत्तों के अंदर बहुत सारे कीट ऐसे होते हैं जो अपने पत्तों के ऊपर लार्वा छोड़ते हैं और अपना प्रोडक्शन जो है वो आपकी फसल के अंदर बढ़ा रहे होते हैं। लेकिन जब आप स्प्रे मारते हैं तो इनके स्प्रे से वो सारे अंडे वगैरह जो है या जो भी उन्होंने चिपचिपाहट छोड़ रखी जिसके ऊपर उनके अंडे चिपके हुए हैं, सारा जो है वो वॉशिंग हो जाता है, धुल जाता है और उनका जो ग्रोथ है, जो कीट या कोई भी बीमारी है उसकी ग्रोथ आपकी फसल के अंदर रुक जाती है। चौथा फायदा जो है, जब आप इसको स्प्रे करते हैं तो इसके जो पत्तों के ऊपर धूल, डस्ट या जो भी चिपचिपाहट चिपकी हुई होती है वो सारी निकल जाती है। उसके बाद जो पौधे आपके प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया या फिर जो पानी का इवेपोरेशन वगैरह जो होता है, सारी प्रोसेस जो है वो तरीके से कर पाते हैं और आपके पौधे की जो ग्रोथ है वो लगभग आपको एकदम से इंस्टेंट दिखाई देगी कि जो ग्रोथ है उसके अंदर बहुत सारा फायदा हुआ है और एकदम से पौधे की बढ़वार जो है वो होनी शुरू हो गई है। अब हम बात करते हैं कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है। तो आपको कोई भी, फॉर एग्जांपल अगर मैं एक टैंक की बात करूं, 20 लीटर या ये 16 लीटर का टैंक है, ये 20 लीटर का टैंक है, तो 20 लीटर के टैंक के अंदर अगर मैं बात करूं तो हमें 15 एम एल डालना है। तो ये 5 एम एल का एक पाउच है, हम इस पाउच को खोलेंगे। पहले आप इसको बकेट के अंदर डाल लीजिए। हमने एक पाउच डाल दिया, ठीक है। सेम ऐसे ही करके दूसरा पाउच आप डाल दीजिए। आप किसी भी कंपनी का कोई भी जो शैम्पू है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। आप फिर इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए, क्योंकि टैंक के अंदर डालने के बाद में जो है ये तरीके से मिक्स नहीं होगा। आप इसको पहले ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो जब ये आपका पूरा अच्छे से मिक्स हो जाए तो ये कुछ इस टाइप का आपको दिखने लगेगा। फिर आप इसको जो है आपका टैंक खोलिए और उस टैंक के अंदर जो है इसको डाल दीजिए। जब आपका टैंक फिलअप हो जाएगा तो आप जो है इसको दोबारा से कहीं भी साफ कर सकते हैं, ताकि दोबारा जब आप फिलअप करेंगे तो कचरा इसके अंदर नहीं रहेगा पानी का। फिर आप इसको लॉक कर दीजिए। तो अब हमने सारा मिक्सअप करके अपने टैंक के अंदर डाल लिया, पूरा टैंक फिलअप हो गया है। अब हम रेडी हैं स्प्रे करने के लिए। दूसरा ध्यान रखना है कि आपको उस टाइम पे जो चश्मे हैं वो प्रॉपर लगे हुए होने चाहिए, और जिस साइड से हवा का प्रवाह है, मतलब जिस साइड की हवा चल रही है उससे अपोजिट डायरेक्शन में होके, अब जैसे मेरे अगर इधर से हवा चल रही है तो मेरे को स्प्रे ऐसे नहीं करना है, अगर इधर की हवा है तो मेरे को ऐसे होके और ऐसे स्प्रे करना है, अपोजिट डायरेक्शन में करना है ताकि इसकी बूंदे छींटे जो हैं वो तुम्हारे तरफ ना आए। जैसे आपको आपके पत्ते के अंदर ऐसे mili bug जैसी ये शिकायत देखी, ये देखिए ये सारा चिपचिपाहट है, ये अगर आप देखेंगे तो ये देखो। तो अगर आपको ऐसे लक्षण किसी भी आपको आपके पौधे में या फसल में दिखाई देते हैं तो आप कितना भी जहरीला या आपको ऐसा भी स्प्रे मार लीजिए, आपको इंस्टेंट रिजल्ट नहीं मिलेंगे। लेकिन आप केवल 10-12 रुपए लगा के आप अपनी खेत से, अपनी फसल से इस बीमारी को हमेशा के लिए भगा सकते हैं। आपको बेसिकली करना क्या है कि आपको जब आपका टैंक रेडी हो जाए तो आपको इसको तरीके से इसके ऊपर स्प्रे करना है। तो आपको स्प्रे करते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखना है कि प्रॉपर जहाँ पे आप स्प्रे कर रहे हैं उसमें कोई भी एरिया छूटे ना, प्रॉपर आपके पत्ते वगैरह जो है वो तरीके से भीगे और क्लीन हो। कहीं भी अगर आपका लार्वा वगैरह होगा ताकि क्लीन हो जाए, पत्ते अच्छे से साफ हो और पौधे की ग्रोथ में आपको फर्क दिखाई दे। दोस्तों आज के वीडियो में हमने आपको बताया कि शैम्पू के स्प्रे के क्या फ़ायदे हैं, कैसे आप छिड़काव कर सकते हैं, कौन कौन सी फसल में कर सकते हैं, संपूर्ण जानकारी हमने आपको प्रोवाइड करवाई। अगर आपकी फसल में भी ऐसी कोई बीमारी है तो एक बार आप छिड़काव करके ज़रूर देखें, इसके अंदर कोई नुकसान नहीं है। खर्चा भी कोई इतना नहीं है कि हज़ार दो हज़ार रुपये खर्चा है, दस बारह पंद्रह बीस रुपये का मैक्सिमम खर्चा है।
अगर आपको क्या पता शैम्पू से ही अगर बीमारी से छुटकारा मिल जाए तो फिर क्यों इतना पैसा वेस्ट करना। तो उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारियाँ अच्छी लगती हैं तो वीडियो को और किसान साथियों तक शेयर ज़रूर करें ताकि सही और सटीक जानकारी हमारे किसान साथियों तक पहुंच पाए और कम बजट में जो है कैसे खेती की जा सकती है, इसके ऊपर हम रेगुलर वीडियोस जो हैं वो डालते रहते हैं विद ट्रायल के साथ में। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, जल्द मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।